किसान भाइयों, आज के वीडियो के माध्यम से अपन बात करने वाले हैं कि gehun ki kheti के अंदर कल्लों को किस प्रकार बढ़ाया जाए। तो किसान भाई, जैसे कि आप सभी जानते हैं, gehun ki kheti के अंदर जितना ज़्यादा कल्ले होंगे, जितना ज़्यादा फोटाव होगा, जाहिर सी बात है पैदावार भी उतना ज़्यादा यहाँ पर निकलने वाला है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो के माध्यम से कंप्लीट मैं आपको बताऊँगा किस प्रकार जो है आपको gehun ki kheti के अंदर खादों का इस्तेमाल करना है। जब आपकी फसल 25 से 30 दिन की हो जाए तो उस स्थिति में आपको कौन से खाद डालने हैं जो कि आपके gehun ki kheti में पैदावार को बढ़ा सकते हैं, कल्लों को बढ़ा सकते हैं और यहाँ पर फोटाप को भी बढ़ा सकते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं, जितना ज़्यादा फोटाप होगा, जितना ज़्यादा कल्ले होंगे, उतनी ज़्यादा बालियाँ बनेंगी और जितनी ज़्यादा बालियाँ हमारे gehun ki kheti के अंदर होंगी, जाहिर सी बात है पैदावार भी उतनी ज़्यादा यहाँ पर निकलने वाली है। तो नमस्कार, मैं rajkumarsaini स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel dragriculturesaini में। किसान भाइयों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर अगर नहीं जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब भी यहाँ पर कर देना ताकि इस तरीके की और वीडियो भी यहाँ पर पहुँच आपके पास पहुँच सके। तो सबसे पहले किसान भाई, जब हमारा गेहूँ 25 से 30 दिन का हो जाए तो उस स्थिति में देखिए क्या करना है। बहुत सारे किसान साथी क्या करते हैं, यूरिया का इस्तेमाल तो करते करते हैं, यूरिया के साथ वो क्या करते हैं, सल्फर का इस्तेमाल यहाँ पर कर देते हैं। तो सल्फर का इस्तेमाल करने से कोई ज़्यादा आपको बेनिफिट नहीं मिलता, अच्छे रेट नहीं मिलते। तो यहाँ पर आपको सल्फर की जगह क्या यूज़ करना है और साथ में अन्य कौन से दो खाद डालने हैं जो कि आपकी पैदावार को काफ़ी बढ़ा सकते हैं, कल्लों को फोटाप को भी यहाँ पर बढ़ा सकते हैं। तो किसान भाई, आपको क्या करना है, यूरिया तो यहाँ पर आपको लेना ही लेना है। एक एकड़ के अंदर आप 40 से 50 किलो यूरिया यहाँ पर ले सकते हैं, एक बैग भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और साथ में आपको क्या करना है, सल्फर की जगह आपको यहाँ पर जिंक सल्फेट का यूज़ करना है। देखिए, जिंक सल्फेट का यूज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जिंक सल्फेट के अंदर क्या होता है, सल्फर की मात्रा प्रेजेंट होती है, साथ में यहाँ पर जिंक की मात्रा प्रेजेंट होती है। बहुत सारे किसान साथी क्या है, केवल सल्फर यूज़ कर देते हैं, जिससे क्या होता है खेती की जो जिंक की कमी होती है वो पूरी नहीं हो पाती। बहुत सारे पोषक तत्व खेती के अंदर रह जाते हैं और गेहूँ के अंदर पीलापन आ जाता है, बालियों में पीला, पत्तियों में पीलापन आ जाता है, जिस वजह से उनकी फसल जो है काफ़ी ग्रोथ नहीं कर पाती। तो देखिए, आपको क्या करना है, सल्फर से हटके, यानी सल्फर का यूज़ नहीं करना, आपको सल्फर की जगह जिंक सल्फेट का यूज़ करना है, जिसके अंदर सल्फर और जिंक दोनों की मात्रा प्रेजेंट होती है। तो ये दोनों आप डालेंगे तो काफ़ी बेहतरीन आपको रेट मिलेगा। साथ में सल्फर की मात्रा की भी आपकी पूर्ति हो जाएगी, साथ में आपको पौधे को जिंक और अन्य पोषक तत्व चाहिए वो भी इसके द्वारा पूर्ण हो जाएंगे। साथ में आपको साथ में एक चीज़ का यूज़ करना, आपको यहाँ पर माइक्रोराइजा का यूज़ करना है। तो माइक्रोराइजा आप चाहें किसी भी अच्छी कंपनी का यहाँ पर ले लीजिए, बेसिकली आप दया कंपनी का धरती गोल्ड ले लीजिए, बहुत ही बेहतर है। तो माइक्रोराइजा डालना आपको एक एकड़ के अंदर आपको यहाँ पर 4 के जी डालना है, यानी एक एकड़ का डोज मैं आपको बताता हूँ, एक एकड़ के अंदर आपको 4 के जी माइक्रोराइजा डालना है, 4 के जी जिंक सल्फेट का यूज़ करना है और आप 40 से 50 किलो यूरिया यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जब आप इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल अपनी खेती के अंदर करेंगे तो भैया आप खुद देखना, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही अच्छे परिणाम मिलेंगे और gehun ki kheti से आप बहुत अधिक मात्रा में पैदावार को बढ़ा सकते हैं। क्योंकि माइक्रोराइजा जो होता है वो धरती के अंदर या ज़मीन के अंदर सोने जैसा काम करता है आपकी फसल के अंदर। अगर आप एक बार आपने यूज़ किया होगा तो आपको पता होगा, अगर नहीं किया तो आप एक बार करके देखना, बहुत ही बेहतरीन जो है इसका रेट देखने को मिलता है। और ख़ासकर गेहूँ या सब्जी वर्गीय फसलें जो होती हैं उसके अंदर तो बहुत ही बेहतरीन जो है परिणाम इसके देखने को मिलते हैं।
साथ में मैंने आपको जिंक सल्फेट का इसलिए बताया क्योंकि जिंक सल्फेट के अंदर जिंक की मात्रा प्रेजेंट होती है, साथ में सल्फर की मात्रा प्रेजेंट होती है। तो सल्फर और जिंक दोनों का कॉम्बिनेशन जो होता है बहुत ही बेहतरीन काम करता है। यहाँ पर सल्फर की भी पूर्ति हो जाती है, साथ में पौधे के अंदर जिंक की जो कमी होती है, पीलापन आ जाता है या गेहूँ में पीलापन रहता है, पत्तियों में पीलापन आता है, पत्ते झुलसने लगती हैं, तो वो जिंक की कमी भी कहीं ना कहीं दूर हो जाती है। क्योंकि हमें अपनी खेती के अंदर हर साल भैया जिंक का प्रयोग जरूर करना चाहिए, क्योंकि जिंक का अगर प्रयोग नहीं करते हैं तो खेती के अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, जिसके द्वारा खेती में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, तो हमारी जो फसल होती है वो ग्रोथ यहाँ पर नहीं कर पाती। तो जो मैंने तीन खादें आपको यहाँ बताएं, यूरिया हो गया आपका, जिंक सल्फेट हो गया, साथ में आपका माइक्रोराइजा हो गया, तो इन तीन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही अच्छी पैदावार ले सकते हैं, उत्पादन क्षमता को बढ़ा सकते हैं और गेहूँ की जो क्वालिटी होगी वो भी काफ़ी बेहतर होगी। तो एक बार किसान भाई ज़रूर इस्तेमाल करके देखना, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। जब आपका गेहूँ यहाँ पर पच्चीस से तीस दिन का होया तो उस स्थिति में एक बार आप ज़रूर यूज़ करें। धन्यवाद।